नमस्कार किसान साथियों, मैं राजकुमार वर्मा स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel rajz agritech में। साथियों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उड़द की कौन सी वैरायटियां बोएं जिनसे ज़्यादा उपज प्राप्त हो और ये वैरायटियां विभिन्न रोगों के प्रति सहनशील हों। जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। साथियों, उड़द बारिश के मौसम की फसल है। यदि हम उड़द की सबसे उन्नत किस्मों की बात करें तो इन किस्मों से हमें ज़्यादा उत्पादन मिलता है। उड़द की जो टॉप वैरायटियां हैं वो निम्न प्रकार हैं। हमारी पहली वैरायटी है मुकुंदरा उड़द दो। साथियों, उड़द की यह एक अगेती वैरायटी है जो पिचहत्तर से अस्सी दिन में तैयार हो जाती है। यह वैरायटी पीला मोज़ेक वायरस के प्रति सहनशील है। अगर इसकी उपज की बात की जाए तो नौ से तेरह क्विंटल प्रति एकड़ की उपज प्राप्त हो जाती है। हमारी दूसरी वैरायटी है टी नाइन। उड़द की ये वैरायटी अस्सी से नब्बे दिन में तैयार हो जाती है और ये किस्म भी पीला मोज़ेक के प्रति अवरोधी है। इस किस्म से आठ से दस क्विंटल प्रति एकड़ की उपज प्राप्त हो जाती है। साथियों, हमारी उड़द की तीसरी जो किस्म है वह है प्रताप उड़द वन। उड़द की ये किस्म सफ़ेद मक्खी के प्रति सहनशील होती है और पिचहत्तर से अस्सी दिन में तैयार हो जाती है और इस किस्म से नौ से बारह क्विंटल प्रति एकड़ की उपज भी प्राप्त हो जाती है। हमने उड़द की चौथी वैरायटी जो ली है वह है पंत उड़द तीस। साथियों, यह वैरायटी पीला मोज़ेक वायरस के प्रति सहनशील है और पिचासी से नब्बे दिन में तय पककर तैयार हो जाती है और इस किस्म से दस से तेरह क्विंटल प्रति एकड़ की उपज भी प्राप्त होती है। तो साथियों, ये उड़द की कुछ उन्नत वैरायटियां थीं जिन्हें आप लोग अपने खेतों में बोकर बहुत ही अच्छा उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं। तो साथियों, जानकारी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक कर दें। साथ ही हमारे चैनल rajz agritech को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।